हाँ तो मित्रों, आज के न्यूज़पेपर के अंदर से मैंने एक एथिक्स की केस स्टडी बनाने की कोशिश की है। मैं इसे जल्दी से आउटलाइन दे रहा हूँ, आप वीडियो पॉज करके आराम से सब पढ़ना, स्क्रीन पे लिखा है। Act 1, Minister कहता है Vice Chancellor को कि ये वाले कॉलेज में आप एडमिशन capacity बढ़ा दो, election आ रहे हैं, ज़रा लोगों को और एडमिशन मिलने चाहिए। Act 2, Vice Chancellor बोलता है नहीं, ये वाले कॉलेज में अपने पास hostel room की capacity नहीं है, कॉलेज बहुत दूर है सिटी से, तो बच्चों को असुविधा होगी और हॉस्टल capacity नहीं है। Act 3, Minister कहता है हाँ तो कोई दिक्कत नहीं, आप जो एक एक रूम में double sharing देते हो उसकी जगह triple sharing कर दो, एक हॉस्टल के कमरे में दो की जगह तीन बच्चों को सुला दो, वैसे भी पूरा दिन तो उनको पढ़ाई करनी है, रात को सोने आना है, तो क्या ही दिक्कत है। Act 4, Students धमाल कर रहे हैं कि नहीं हॉस्टल में रूम साइज बड़ा नहीं है, हमको नहीं मजा आएगा और हम तो boycott करेंगे, लेक्चर में नहीं आएंगे, gherao करेंगे ऑफिस का। सो now Vice Chancellor के रूप में आप क्या करोगे? इसकी जो डिसीजन ट्री है वो कुछ इस तरह से बनेगी। अब ये ऐसी क्यों बन रही है वो आपको पता चल जाएगा वीडियो के एंड में। पहले हमने ये करना है कि एक एक डिसीजन को इवेल्युएट करना है। अब, अब मित्रों, ये जो UPSC mains में एथिक्स के केस स्टडी पूछे जाए तो उसकी जो भी वर्ड लिमिट हो, सपोज 250 वर्ड्स, तो उतना लंबा जवाब खींचने के लिए आपको सबसे पहले थोड़ी प्रीएम्बलिंग करनी होगी, इंट्रोडक्शन देना होगा। तो सबसे पहले आप सोचो ये केस स्टडी किसके बारे में है, इंट्रोडक्शन में उस चीज़ के बारे में चर्चा करो। This is a case study about limited resources versus unlimited aspiration. संसाधन मर्यादित हैं लेकिन हमारी आकांक्षाएं इच्छाएं बहुत सारी है। संसाधन मर्यादित कैसे कि कॉलेज और हॉस्टल बनाने के लिए पैसा नहीं। आप जानते हैं सरकार की टैक्स टू जीडीपी रेशियो निकालो अराउंड 10% के आसपास होता है यूनियन गवर्नमेंट का, तो इतने में क्या ही नए नए स्कूल हॉस्पिटल बने। So that is a problem. दूसरा लिमिटेड रिसोर्सेज है टाइम और पेशेंस, समय की कमी है, धीरज की कमी है। Minister को नेक्स्ट election आ रहा है तो अभी के अभी चाहिए सब, बच्चों को भी अभी के अभी कॉलेज में एडमिशन चाहिए, अच्छे वाले कॉलेज में। So everyone is in urgency, तो टाइम और धीरज उसकी भी कमी है। और सामने अनलिमिटेड एस्पिरेशन, अमर्यादित आकांक्षा क्या है, हर एक बच्चे को कॉलेज में एडमिशन लेना है, खासकर अच्छे सरकारी कॉलेज में एडमिशन लेना है ताकि फ़ी कम भरनी पड़े, और उस हॉस्टल में भी उनको बेस्ट फैसिलिटी चाहिए कि एक रूम में एक जना रहे या दो जने रहे, और एसी होना चाहिए, वाईफाई होना चाहिए, नेटफ्लिक्स सब होना चाहिए। Minister को भी हर एक election जीतना है। So everyone wants to have some best thing in their life. अब आप की कंसिडरिंग this issues बोल के वापस से केस स्टडी को रिफ्रेश करके आप लिखेंगे 3-4 लाइन में, और फिर एक एक डिसीजन को आप इवेल्युएट करो कि Vice Chancellor के रूप में आप क्या करोगे। पहला ऑप्शन आपके पास ये है कि Minister को मना कर दो कि नहीं, ये मैं एडमिशन सीट भी नहीं बढ़ाऊंगा और मैं ये triple sharing वाली चीज़ भी नहीं मानूंगा। तो Minister के पॉइंट ऑफ व्यू से इस डिसीजन का क्या असर होगा? आप देखिए, Minister वैसे गलत थोड़ी है, अगर वो चाहता है ज़्यादा बच्चे कॉलेज में एडमिशन ले तो उसमें क्या गलत है, और वो चाहता है election जीता जाए तो क्या गलत है। आप भी तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्यों दे रहे हैं, आपको नौकरी चाहिए, तो उसमें क्या गलत है। Everyone wants to have good thing for themselves.
Vice Chancellor के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा बच्चों का कल्याण कर दिया, लेकिन उसको Minister नौकरी से निकाल दे, या शायद नौकरी से ना निकाले लेकिन याद रहे कि तुम अब नेक्स्ट टाइम जब अपनी कॉलेज यूनिवर्सिटी में नया इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोप फिट कराना होगा, स्पेक्ट्रोस्कोप फिट कराना होगा, कॉलेज में नए कॉलेज की प्रोफेसर की रिक्रूटमेंट बढ़ानी होगी, तो मैं तुमको सपोर्ट नहीं करूँगा तुम, क्योंकि तुमने मुझे सपोर्ट नहीं किया था। So yes, in long term it may help some other ways, it may harm some other ways. Student के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स हैं वो खुश हो जाएंगे कि हमको सुकून से रहने मिलेगा, बहुत ज़्यादा बच्चे भीड़ नहीं होगी, और बाकी जो बच्चे जिनका एडमिशन नहीं होगा वो थोड़े नाराज़ हो जाएंगे कि हमारा कल्याण नहीं हुआ। अब आप कहेंगे ये तो सब क्या टाइम पास कर रहे हो तुम, भाई 250 वर्ड्स तक अगर आपको आंसर को खींचना है तो उसी तरह ये इवेल्युएट the option और यही सब करके जवाब भरना होगा, वरना इसमें नया तो क्या ही ज्ञान आप, ज्ञान आप उसमें डाल दोगे। एनीवेज मूविंग फर्दर, दूसरा डिसीजन ऑप्शन ये हो सकता है कि Vice Chancellor बच्चों को बोल दे कि तुम triple sharing में एडजस्ट कर लो। तो Minister का तो काम हो गया, Vice Chancellor का भी काम हो गया कि कोई एक्स्ट्रा अब करना नहीं, बस बोल दिया। लेकिन प्रॉब्लम क्या आएगी, students will protest. तो that is a problem कि बच्चों को आप ये कहें कि नहीं होगा, ट्रिपल रूम में रहना है, that is a problem. आगे बढ़ते हैं, तीसरा डिसीजन ऑप्शन कि जहाँ Vice Chancellor tells the student to approach court and media, कि बच्चों तुम अदालत में जाओ, पत्रकारों को बोलो कि हमारे साथ ऐसी नाइंसाफ़ी हो रही है और फिर आपका उधर से जस्टिस आए, क्योंकि मेरे तो हाथ बंधे हैं, Minister साहब ने मुझे बोला है तो मुझे तो उनकी बात माननी होगी। अब इसका इम्प्लीकेशन क्या होगा, Minister वो नाराज़ हो जाएगा कि ये Vice Chancellor बच्चों को मेरे खिलाफ भड़का रहा है, ही स्प्रेडिंग डिसअफेक्शन। आप ये सोचिए मेरा तो काम आसान हो गया, मुझे कुछ करना नहीं पड़ा, पर थिंक अबाउट it, क्या is this an officer like quality? अगर आप हर एक विक्टिम को यही बोलोगे कि भाई तू कोर्ट में जा, मीडिया में जा, तो तुम ऑफिसर के रूप में क्या काम है तुम्हारा? एक बार ऐसी रियल केस स्टडी कुछ मैंने देखी थी कि एक शेड्यूल का स्टूडेंट था, उसका मेरिट में नंबर आया था, उसका आईआईटी में एडमिशन हुआ था, वो आईआईटी की फ़ीस भरनी थी उसे, लेकिन आईआईटी के सर्वर कंप्यूटर में ही ग्लिच थी, तो बार बार वो परेशान हो रहा था, लेकिन उसका फ़ी नहीं जा रहा था। और फिर वो कॉलेज के क्लर्क और स्टाफ के पास गया तो उन्होंने मदद नहीं, लास्ट डेट is over, तो तुम्हारा एडमिशन नहीं हुआ है। फिर वो कोर्ट में गया, कोर्ट ने उसको मदद की, लेकिन कोर्ट ने डांट भी लगाई कि ये क्या चल रहा है, आप इसकी मदद क्यों नहीं कर रहे, हर चीज़ में क्यों कोर्ट के पास आना पड़े बच्चे को। उसी तरह आप एक IAS ऑफिसर हैं, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हैं, कोई गरीब महिला आती है और वो कहती है मेरे पास कोई स्कीम का डॉक्यूमेंट नहीं है लेकिन मैं बहुत गरीब हूँ, मेरी हेल्प करो, तो आप क्या उसको ये बोले था तो बहन तुम जाओ कोर्ट में और उधर से कुछ कहेंगे तो हम करेंगे। मान लीजिए आप डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर हैं और टीचर्स या वो कह रहे हैं हम स्ट्राइक पे जाएंगे, हमारा एक्स वाई जेड, तो आप क्या उनको स्ट्राइक रोकने की कोशिश करेंगे या कहें हाँ तुम जाओ कोर्ट में फिर जो होगा देखेंगे। उसी तरह आप चीफ मेडिकल ऑफिसर हैं और ये डॉक्टर्स कुछ कह रहे हैं कि हमको काम नहीं करना, हमको ये जो पेशेंट के रिलेटिव्स हैं वो मारपीट कर रहे हैं, तो आप क्या उनकी मदद करेंगे, उनको इंसाफ दिलाएंगे या कहने तुम भी कोर्ट में जाओ फिर देखते हैं।
एमएलए के गुंडे लोग किसी विधवा महिला को बोल रहे हैं कि तुम अपना प्लॉट बेच दो हमको, हमें वहाँ पर शॉपिंग मॉल बनाना है, और वो आईएएस ऑफिसर के पास आती है जो डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट है, तो आप क्या कहेंगे उसको, हाँ ठीक है मैं एसपी को फ़ोन लगाता हूँ और तुम्हारे बचाएंगे, प्रोटेक्शन देंगे। आप उसको नहीं, तुम जाओ मीडिया और कोर्ट में फिर देखते हैं। सपोज कोई पॉलिटिकल आउटफिट है जो किसी होटल वाले को बोल रहा है कि तुम अपना नॉन वेज का जो दुकान है वो बंद कर दो, ये हमारी धार्मिक भावनाओं के खिलाफ है वगैरह, तो वो भी आपके पास आता है, आप डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट आईएएस ऑफिसर है, आप क्या बोलेंगे उसको कि हाँ मैं आपको कुछ पुलिस प्रोटेक्शन देता हूँ, या आप ये कहेंगे नहीं भाई तुम भी जाओ अभी मीडिया में फिर देखते हैं क्या होगा। So this is not officer like quality. Of course जनता को फ्रीडम है, वो प्रेस में जाए, मीडिया में जाए, वो कोर्ट में जाए, उनका फ्रीडम है, लेकिन you as an officer आपने उनको इंस्टिगेट नहीं करना चाहिए जा तुम जाओ और फिर देखते हैं क्या होता है, तो भाई तुम ऑफिसर किस काम के हो। दूसरा स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, अगर वो मीडिया में जाएगा तो मीडिया के पास ये कोई ऐसी हॉट हैपनिंग न्यूज़ नहीं है कि वो उस पर पूरा दिन कुछ खबर चलाए। वो कोर्ट में जाएंगे तो कोर्ट के पास और भी तो इंपॉर्टेंट केस चल रहे हैं, तो इसमें वो जल्दी से न्याय दे दे ज़रूरी नहीं है। ये भी हो सकता है कोर्ट मना ही कर दे कि हाँ तुम लोग triple sharing में रहो, ये कोई ऐसी पब्लिक, अ, सरकार के पास रिसोर्सेज में यही हो सकता है। So student problem will not be solve. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट ऑप्शन कि जहाँ पर Vice Chancellor ने स्टूडेंट्स को कह देना चाहिए कि तुम कोई प्राइवेट हॉस्पिटल, पीजी शेयरिंग, कोई रूम रेंट पे किराए पे ले लो, तुम जाओ अगर आपको सरकारी हॉस्पिटल में triple sharing पसंद नहीं है। अब उसमें Minister का तो काम हो गया, Minister तो ये भी सोचेगा कि अच्छा है ना private hospital, private hostel, laundry shops ये सब बनेंगे तो उससे तो जॉब क्रिएट होंगे लोकल में, और मेरे जो सपोर्टर वहाँ प्राइवेट हॉस्पिटल, प्राइवेट हॉस्टल और पीजी चला रहे हैं उनको बिजनेस मिल जाए तो अच्छा है। ये तो Vice Chancellor के लिए भी अच्छा है कि मेरा तो कोई एक्स्ट्रा काम है ही नहीं, मैंने बोल दिया और चला गए। स्टूडेंट्स के लिए वो दिक्कत है, सारे स्टूडेंट अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। अब यहाँ पर भी आप सोचिए कि ये ऑफिसर लाइक क्वालिटी है क्या। अगर आप हर एक विक्टिम को ये कहेंगे कि भाई तुमको सरकारी में मज़ा नहीं आ रहा है तो प्राइवेट में चले जाओ, आपको सरकारी हॉस्पिटल का बेड और फैसिलिटी नहीं पसंद, हाँ तो प्राइवेट हॉस्पिटल में जाओ, आपको सरकारी कॉलेज में टीचिंग library लैब अच्छी नहीं लगती, हाँ तो प्राइवेट कॉलेज में जाओ, आप, आपको सरकारी हॉस्टल का अच्छा फूड नहीं लगता, पानी अच्छा नहीं है, या बीएसएफ का कोई कांस्टेबल है वो शिकायत कर रहा है कि मुझे कैंटीन में अच्छा खाना नहीं मिल रहा है, तो आप क्या उसको बोलोगे, हाँ तो प्राइवेट में टिफिन मंगवा लो ना, स्विगी से ऑर्डर कर लो। Is this an officer like quality की सबको बोल दो कि हाँ तुम प्राइवेट यूज़ कर लो। मतलब this should not be first priority. बाकी कुछ सॉल्यूशन नहीं होता तो आप उनको बोल रहे हैं कि अगर आपको असुविधा है तो आप करिए, हमारे पास जो फंडिंग और Budget है उस हिसाब से हम इतना इतना दे पा रहे हैं, but this should not be the first thing कि हाँ तुम यही करो, स्टेप वन ये नहीं होना चाहिए। फिर एक और, अ, डिसीजन ऑप्शन हो सकता है, build a new hospital, build a new hostel.
देखिए, हॉस्टल नया बनाने में टाइम लगेगा, तो VC बोल सकता है बच्चों को कि एडजस्ट कर लो एक दो सेमेस्टर, पाँच सेमेस्टर जो भी, तब तक ये नया हॉस्पिटल हॉस्टल बनेगा। माफ़ कीजिए, मुझे क्यों हॉस्पिटल ही दिख रहा है, खैर। हाँ, तो ये काम हो सकता है कि बच्चों को कहा जाए आप थोड़े सेमेस्टर एडजस्ट कर लो ट्रिपल रूम शेयरिंग में, तब तक नया हॉस्टल बनवाते हैं। Minister के लिए तो ये अच्छा है कि नया हॉस्टल का उद्घाटन करने के लिए रिबन काटेगा और जनता में अपनी वाहवाही लूटेगा, लेकिन उसमें वो प्रॉब्लम भी आ सकती। उसके पास हो सकता है फंडिंग ही ना हो नया हॉस्टल बनाने के लिए, और उसको वो फंड किसी और स्कीम में यूज़ करना हो कि मैं तो बच्चों को लैपटॉप देना चाहता हूँ, मोबाइल देना चाहता हूँ ताकि वो तुरंत खुश रहें और उन मुझे तुरंत वोट मिल जाए। तो हॉस्टल हॉस्टल हाँ हॉस्टल बनाना वो क्या है, लॉन्ग जेस्टेशन वाला प्रोजेक्ट है। हमेशा Minister लोग को ज़रा शॉर्ट जेस्टेशन वाले प्रोजेक्ट में दिलचस्पी रहती है। Vice Chancellor के रूप में आप देखिए, आप ये कहें मैं नया हॉस्टल बनाऊंगा तो आपका वर्कलोड बढ़ जाएगा, क्योंकि आपने टेंडर डिज़ाइन करना होगा, प्रोजेक्ट सुपरवाइज करना होगा, अच्छी क्वालिटी का सब है कि नहीं। ये भी हो सकता है Minister आप पर दबाव डाले कि ये हॉस्टल का कॉन्ट्रैक्ट तुम मेरे रिश्तेदार को दे दो। Minister आपको ये भी कह सकता है कि तुम ये हॉस्टल election से पहले ख़त्म कर दो, क्योंकि ऐसी भी केस स्टडी एक दो बार पूछी है UPSC ने कि तुम ये इंजीनियर हो और ये जो ब्रिज है या रोड है वो election से पहले कंप्लीट कर दो। हाँ, तो हो सकता है इधर आपका लोड बढ़ जाए। स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से शॉर्ट टर्म में पेन हो सकता है, triple sharing में रहना पड़े। लॉन्ग टर्म में बेनिफिट हो सकता है। हालांकि लॉन्ग टर्म में भी ऐसी गारंटी नहीं कि नया हॉस्टल बनाने के बाद हो सकता है Minister को और मौज आ जाए कि ये सारे नए नए जो हॉस्टल है उसमें भी triple sharing करो ताकि हम और ज़्यादा बच्चों को कर सके, तो हो सकता है इनका प्रॉब्लम सॉल्व ना हो। लास्ट ऑप्शन can be कि आप रिज़ाइन करो Vice Chancellor के रूप में। देखिए, आप रिज़ाइन करेंगे तो Minister को तो अच्छा है ना, वो अपना कोई यस मैन टाइप का आदमी उधर बिठा देगा, पपेट आदमी बिठा देगा, और उसका तो एजेंडा तो कंप्लीट हो गया कि मुझे तो सीट्स बढ़ाने थे, हो गए। Vice Chancellor के रूप में आप अपनी पर्सनल डिग्निटी, निजी गरिमा को बचा लिया, लेकिन इंस्टीट्यूट की डिग्निटी आप बचा नहीं पाए, आप बच्चों का स्टूडेंट का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर पाए। और दूसरी बात, अगर आप हर एक चीज़ में थोड़ा भी Minister के साथ कुछ पंगा होगा और आप रिज़ाइन ही करेंगे तो आपका ऑफिसर के रूप में क्या रोल है। सपोज Minister तो ये भी कहेगा कि प्रोफेसर की रिक्रूटमेंट है तो मेरे रिश्तेदार को नौकरी पे रख लो। फिर Minister ये भी कहेगा कि इस बार एग्जाम में इजी पेपर सेट करना क्योंकि election आ रहे हैं तो मैं नहीं चाहता बहुत ज़्यादा बच्चे फेल हो जाएं। Minister तो ये भी कहेगा कि हमारा पॉलिटिकल लीडर जो थे उनका कोई प्रतिमा आप अपने कैंपस में इंस्टॉल कर दो। Minister तो ये भी कि उसका कोई रिलेटिव आपके कॉलेज के स्टूडेंट को, फीमेल स्टाफ को सेक्सुअली हैरेस कर रहा है और वो आप फीमेल स्टाफ मेंबर आपको कंप्लेन करता है, तो आप क्या कुछ उसको सपोर्ट करेंगे या फिर कि नहीं तुम भी जाओ बैन कोर्ट में और मैं तो कुछ नहीं कर सकता, या कि मैं बस रिज़ाइन कर दूंगा क्योंकि मेरे को बस रिज़ाइन करना ही आता है।
So these are all decision. और सातवां हो सकता है समथिंग एल्स। अब वो आप सोच के कमेंट में मुझे बताइए। मेरे पास जितने टाइम था उतने में मैं इतने कुछ छः चीज़ें सोच पाया। अब अपनी डिसीजन ट्री या वे फॉरवर्ड क्या होगा? देखिए, पहला ऑप्शन अपने पास क्या था, Minister को मना कर दो। तो ये आप कोर्स ऑफ एक्शन में पहला ऑप्शन ये यूज़ कर सकते हैं कि आप मना करना मतलब आप उसको पोलाइटली कन्विंस करेंगे कि सर इसमें अपनी capacity नहीं और ये प्रॉब्लम है। So try to convince him कि अभी ये नहीं करना चाहिए, जो सीट है उतना रहने दो, double sharing है रहने दो। अगर वो नहीं माने एल्स, तो फिर आप उसको सीधा पॉइंट नंबर पाँच पे ले जाओ। पांचवा पॉइंट क्या था, ठीक है सर सीट capacity बढ़ाते हैं और एक नया हॉस्टल भी बना देते हैं, या अपने पास एग्जिस्टिंग जो हॉस्टल है उस पर एक्स्ट्रा फ्लोर दूसरी तीन चार मंजिला और खरीद लेते हैं। हाँ, उसमें टाइम जाएगा, आपको थोड़ा फंडिंग भी देना होगा, हो सक तो ये एक चीज़ हो सकती। तो if option one fails you can try to convince minister कि हाँ ऐसा करते हैं। लेकिन इसमें चैलेंजेस मैंने आपको बताया, नेक्स्ट एडमिशन साइकिल तक ये कंप्लीट ना हो और बच्चों की प्रोटेस्ट शॉर्ट टर्म में जारी रहे। दूसरा ऑप्शन था बच्चों को बोल दो कि नहीं होगा और triple sharing में ही रहना होगा। अब उनको भी कन्विंस किया जाए कि ये ऑप्शन फाइव एक्सप्लोर कर रहे हैं, तब तक आप एडजस्ट करो, सीधा ही मुंह पे कि नहीं ऐसा ही करना है। अगर आप ऐसे करेंगे तो लोग हमेशा प्रोटेस्ट ही करें। तो प्यार से समझाने की कोशिश करें, हाँ फ्यूचर में हम नया हॉस्टल बनाएंगे, ना भी बना रहे हो तो भी बोल सकते हैं कि हम कोशिश करेंगे, ताकि उसको थोड़ी सुकून रहे। ऑप्शन थ्री था बच्चों को कहा जाए तुम कोर्ट या मीडिया में जाओ। देखिए बच्चों को अगर कोर्ट मीडिया में जाना है तो उनको जा सकते हैं, वो वो उनकी फ्रीडम है। लेकिन Vice Chancellor ने या ऑफिसर ने खुद से इंस्टिगेट नहीं करना चाहिए लोगों की कि तुम जाओ और वहाँ से इंसाफ लेके आओ क्योंकि Minister ने मेरे को बांध के रखा है। अगर आप ऐसा सब कहेंगे वो पूरी इंस्टीट्यूट की गरिमा को ख़राब करता है और Minister भी नाराज़ हो जाएगा कि तुम लोगों को क्यों भड़काते हो कोर्ट जाने के लिए। ऑप्शन फोर जो कहता था कि बच्चों को कहा जाए कि प्राइवेट हॉस्पिटल में रह लो, तुमको नहीं मज़ा आ रहा है triple sharing में, तो वो वाला आप उनको बोल सकते हैं। अगर ऑप्शन फाइव फेल्स कि नया हॉस्टल बन नहीं पा रहा है, तो फिर आप कह सकते हैं हाँ कि आप एडजस्ट करो triple sharing में, हमारे पास तो गवर्नमेंट फंडिंग के हिसाब से सिर्फ इतना ही है, नहीं हो सकता तो फिर आप प्राइवेट हॉस्पिटल में जाओ। ऑप्शन सिक्स रिज़ाइन, उससे तो स्टूडेंट का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, तो that is not ideal. Something else तो मैंने आपको बताया कि कमेंट्स में मुझे बताइए, मेरे पास जितना टाइम था उतने में मैं इतना सोच पाया। और जो समथिंग एल्स वो रीजनेबल होना चाहिए। फिर साउथ इंडियन मूवी के अंदर ही मैं जाऊंगा और Minister की पिटाई कर दूंगा और मैं कुछ एक ही ऐसा करूंगा, भाई that is realistic जवाब होने चाहिए कि क्या हो सकता है। तो खैर ये था, and see you next time.